हमारे miatoll डिवाइसेज के लिए एक लेटेस्ट चाइना का वीकली अपडेट का पोर्ट वर्जन अवेलेबल हो चुका है, जिसके बारे में मैं आपको यहाँ पे कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ कि ये कैसा है, किस तरीके से काम करता है, कुछ बग्स वगैरह मिलते हैं या नहीं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है, रोम पसंद आता है तो लाइक करेगा और सपोर्ट के लिए प्लीज़ शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि ऐसे रेगुलर अपडेट इस डिवाइस से रिलेटेड आपको मिलते रहें। रिमेंबर वन थिंग कि अगर आपके पास redmi का Note 9s Pro Max या Poco M2 Pro है तो ये सेम OS उसमें आप डाल सकते हो। मैं आपको पूरा डिटेल बता दूंगा, बस लास्ट तक वॉच कर लेना, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले आते हैं अबाउट में, यानी माई डिवाइस में, जहां पे आपको MIUI 14 का 14 का जो वर्जन है वो है 14.0.23.6.5 डेव बीटा एडिशन। यहाँ पे डिटेल्ड एंड इन्फो यानी आते हैं अबाउट के इन्फॉर्मेशन के ऊपर, तो आपको एंड्रॉयड 13 6 मंथ का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है और साथ साथ यहाँ पे आपको प्रिफ का स्टॉक वाला कर्नल दिखाई देता है। बैक की ओर आने के बाद स्मूथनेस तो वही चाइना वाला ही मिलेगा क्योंकि उसी का ये पोर्ट वर्जन है, और यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइमिंग भी आपको है जो मिलती है। यहाँ पे एडिशनल के अंदर आपको सारे जो फीचर्स मिलते हैं चाइना वाले में वो देखने को मिलते हैं, video tool box, memory extension, floating window और बाकी अदर। मेमोरी एक्सटेंशन आप अप टू यहाँ पे थ्री जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, जो कि मैंने बढ़ा रखा है। यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो जो कि हमारा वही साइड बार के अंदर लेके जाता है, और यहाँ पे मेरा फोर जी वाला डिवाइस है इसलिए वन टाइम में एक ही फ्लोटिंग विंडो यहाँ पे काम करेगा। अगर आपका सिक्स जी बी वाला डिवाइस है या फिर redmi का Note nine S Pro Max वगैरह है तो उसमें दो फ्लोटिंग विंडो काम कर सकते हैं, तो आप उसे एक बार चेक जरूर कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा एक ही है because of RAM. Okay, another यहाँ पे क्लियर स्पीकर और बाकी अगर लैंग्वेज सपोर्ट की बात करें तो ये चाइना वाला हमारा रोम है, जहाँ पे आपको चाइना वाले ही सपोर्टेड लैंग्वेज मिल जाते हैं, तो एक्स्ट्रा मॉडिफाइड नहीं है हमारे लैंग्वेज के मामले में, क्योंकि इसे प्योर चाइना का रोम जैसा रखा गया है विदाउट मॉडिफिकेशन के। अनदर ऐप्स के अंदर आपको यहाँ पे मी प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है, जो कि ऐप्स को इंस्टॉल करने से पहले आपको एक्स्ट्रा परमिशन देनी पड़ती है जब आप उसका कोई भी APK डालते हो तो, ताकि कोई भी थर्ड पार्टी बंदा आपके फ़ोन के अंदर कुछ ऐप्स वगैरह ना डाल पाए। बाकी ये सारे कॉमन फीचर्स तो आपको ऑलरेडी है जो पता ही है। अनदर यहाँ पे आपको मिलता है बैटरी, जहाँ पे इधर स्लाइड करने के बाद आपको नॉर्मल चार्ज और ये जो हेल्थ वगैरह है ये चाइना वाला पूरा का पूरा देखने को मिलता है, और इस पर क्लिक करने के बाद पूरा डिस्क्रिप्शन भी आपके सामने है जो आ जाता है। अनदर यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइमिंग भी आपको देखने को मिलता है, जो कि मोस्टली आज के टाइम में सभी में रिमूव मिल रहा है, बट यहाँ पे है। यहाँ पे आपको सिक्योरिटी वाले सारे फीचर्स मिलेंगे, फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपके वर्किंग मिलते हैं, कोई इशू नहीं है। सिस्टम लॉन्चर वही डिफ़ॉल्ट वाला ही है, जहाँ पे ज़्यादा कस्टमाइजेशन नहीं दिया गया है, और सिंपल सा ही आपको जो सारी चीज़ें जो देखने को मिलती है जो कि आप यूज कर सकते हो। अनदर यहाँ पे आपको मिलता है नोटिफिकेशन कंट्रोल, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ग्रुप नोटिफिकेशन का ऑप्शन। यहाँ पे आपको स्टेटस बार में वही कॉमन ऑप्शन वगैरह है जो कि चेंज नहीं हुआ। साउंड के प्रोफाइल में वही सारे ऑप्शंस है कॉमन वगैरह के, हैप्टिक्स वगैरह के, जो कि आप यूज कर सकते हो।
डिस्प्ले के अंदर अगर हम अपने डार्क मोड की बात करें कि काम करता है या नहीं, तो ये यहाँ पे फाइनली वर्किंग देखने को मिलता है चाइना वाले पोर्ट के अंदर, जबकि ऑफिशियल जो चाइना का था काफ़ी टाइम पहले मैंने चेक किया था, अभी तक फिक्स नहीं हुआ था। बाकी यहाँ पे वही सारे कॉमन ऑप्शन आपको जो दिखाई देते हैं। ऑलवेज ऑन यहाँ पे आपका वर्किंग मिलता है। I know कि हमारा डिवाइस सपोर्ट नहीं करता है, फिर भी ये फीचर्स आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि मैं कहूँगा कि अगर आपको ज़रूरत है तो ओनली ऑन टेन सेकंड के लिए यूज़ करना, परमानेंट मत यूज़ करना, क्योंकि यहाँ पे फ़ोन आपका हीट करेगा और बैटरी भी काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप करेगा, क्योंकि ये हमारा ऑफिशियल डिवाइस सपोर्ट नहीं करता इस फीचर्स को, बट यहाँ पे दे दिया गया है। तो आप शेड्यूल रखो मत सिर्फ टेन सेकेंड का, या बेटर होगा कि आप इसे ऑफ ही रख लो। और यहाँ पे थीम्ड का आइकन भी है, यानी आप थीम स्टोर में जाके और भी ए ओ डी के क्लॉक्स वगैरह जो डाउनलोड कर सकते हो। बाकी वही कॉमन ऑप्शन आपको मिलेंगे। अनदर वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन के अंदर यहाँ पे वही सारी चीज़ें देखने को मिलती है और सुपर लाइव वॉलपेपर भी है, बट मैं रिकमेंडेड नहीं करूँगा कि आप यूज करो, क्योंकि आपका फ़ोन काफ़ी स्लो हो जाएगा अगर आपका चार्ज वाला डिवाइस है तो। अनदर यहाँ पे सुपर फोल्डर में वही सारे डबल एक्सेल वाले फीचर्स मिलते हैं। सुपर आइकन आपका वर्किंग है, लेकिन पेड वाले आइकन यहाँ पे आपके काम नहीं करेंगे, क्योंकि इसे यहाँ पे मॉडिफाइड नहीं किया गया है, ऑफिशियल टाइप का रखा गया है जिसके वजह से। और यहाँ पे आपको MIUI का डायलर देखने को मिलेगा, तो कॉल रिकॉर्डिंग आप कर पाओगे। कैमरा भी आपका जो वर्किंग देखने को मिलता है, जो कि डिफॉल्ट MIUI वाला ही है, लाइका वाला नहीं यहाँ पे डाला गया है, तो ये आप है जो यूज में ला सकते हो। अब रही बात इसका परफॉर्मेंस कैसा देखने को मिलता है, तो चलिए उसके ऊपर हम आ जाते हैं। और कंट्रोल सेंटर तो आपको पहले से पता ही है, और यहाँ से आप परफॉर्मेंस मोड को भी है जो ऑन कर सकते हो अगर आप परफॉर्मेंस बूस्ट करना चाहते हो तो। और हाँ, यहाँ पे आप देखो कि हॉटस्पॉट का जो साइन है ना, पहले कोई डिफरेंट आता था, अब यहाँ पे डिफरेंट देखने को मिलता है। और आप चाहते हो कि जो कुछ भी आप फ़ोन में करो वो रिकॉर्ड ना हो, तो इस तरीके से आप इनकॉग्निटो है जो ऑन कर सकते हो यहाँ से, जो कि अच्छी बात है। अब आते हैं गैलरी पे टेस्टिंग रिजल्ट के ऊपर। ओके, ये वॉलपेपर मैंने काफ़ी टाइम पहले ही टेलीग्राम पे दे दिया है वॉलपेपर चैनल पे। और यह है चार्जिंग टेस्ट, जो कि 17 मिनट में 16% और 34 मिनट में 41% है, जो कि ओवरऑल मैं कहूँगा ठीक ठाक चार्जिंग स्पीड मिलता है। अनदर अनटूटू स्कोर काफ़ी कमाल का देखने को मिला है। यहाँ पे गीक बेंच भी काफ़ी अच्छा खासा है और 100 पे डालने के बाद सीपीयू टोटल भी काफ़ी मज़ेदार है विदाउट गेम टर्बो के सपोर्ट के। तो आप देखो यहाँ पे एक लाख इक्यानवे हज़ार मैक्स गया और मिनिमम गया है एक लाख इकसठ हज़ार और नाइन्टी वन का परसेंटेज आया है। तो भाई काफ़ी मज़ेदार यहाँ पे रिजल्ट देखने को मिल जाते हैं और एल वन का सपोर्ट भी आपको मिलता है और डिफ़ॉल्ट सेटिंग में कोई भी चेंज नहीं है। तो आपका जो BGMI वगैरह ऑफिशियली सेटिंग सपोर्ट करता है ना, वही सेटिंग आपको मिलेगा, कुछ एक्स्ट्रा यहाँ पे नज़र नहीं आएगा। प्लस में बैटरी ड्रॉप, जो कि आप देखो 64 के बाद मॉर्निंग में आता है 63, यानी ओनली ऑन 1% का ही बैटरी ड्रॉप हुआ है फुल नाइट में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बैकअप आपको काफ़ी सही मिलेगा। फोटो स्टोरेज भी आपको लिमिटेड मिलता है क्योंकि इसे ऑफिशियल जैसा रखा गया है। और हाँ, यहाँ पे प्ले स्टोर आपका सर्टिफाइड नहीं रहता, इसे फिक्स नहीं किया गया है। तो अगर आप बैंकिंग ऐप यूज करना चाहते हो तो ROOT करके इसे फिक्स करना पड़ेगा, अदरवाइज आप बैंकिंग ऐप यूज नहीं करते तो सिंपली इग्नोर मारो इसे, कोई ज़्यादा आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो आप इसे आसानी से यूज कर सकते हो। लेकिन रही बात भाई कि कैसे कैसे क्या क्या डाउनलोड करनी है फाइलें और फ्लैश कैसे करना है, तो मैं आपको इसका जो पूरा का पूरा ऑफिशियल पोस्ट शो करता हूँ और डिटेल शो करता हूँ। जैसे कि ये रहा इसका पोस्ट जिसका Download Link आपको जो मिल जाएगा और ये हमारे मेंटेनर का नेम है। यहाँ पे चार रोम की फाइल दिखाई दे रही है जो कि redmi के Note 9s, Redmi Note 9 Pro, Poco M2 Pro और Redmi Note 9 Pro Max के लिए है। सबका अलग अलग यहाँ पे फाइल दिया गया है जो कि आपको अपने डिवाइस के हिसाब से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड कर लेने के बाद आपको यहाँ से है जो ऑरेंज फॉक्स का भी लिंक का मैं दे दूंगा जिसे आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद ऑरेंज फॉक्स आपको अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है, चाहे आपके पास इन चारों में से कोई सा भी डिवाइस है। ऑरेंज फॉक्स डाल लेने के बाद चारों डिवाइसेज में अपनी रोम को डाउनलोड करना है, इंटरनल स्टोरेज को वाइप नहीं करना है, बाकी एक्स्ट्रा को वाइप करना है और फ्लैश करके फॉर्मेट एंड रिबूट कर लेना है। अगर आपको चाहिए प्रॉपर इंस्टॉलेशन गाइड तो वीडियो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। और हाँ, यहाँ पे बताया गया है कि भाई आप है भाई यहाँ पे प्ले स्टोर सर्विसेज कैसे यूज में ला सकते हो, बट इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। आपका ऑटो है भाई जब आप साइन इन करोगे ना परमिशन ले लेगा और इसे ऑन करवा देगा। अगर नहीं ऑन होता है तो आप बेसिक गूगल सर्विस को ऑन कर लेना जो कि आपको सेटिंग के अंदर देखने को मिलेगा, ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ पे आके आप गूगल के पास बेसिक सर्विस को ऑन कर लेना, उसके बाद आप प्ले स्टोर में साइन इन करके यूज कर पाओगे। सिंपल सा मैटर है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई टेंशन की बात नहीं है। सिर्फ आपको अपने डिवाइस का रोम डाउनलोड करना है, ऑरेंज फॉक्स डालना है, wipe flash format and reboot कर लेना है, आपका काम बन जाएगा अगर आप इसे इंस्टॉल करना चाहते हो तो। और अगर आपके पास कोई भी डाउट वगैरह रह गया है तो कमेंट बॉक्स का यूज कर सकते हो। और आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप चाहते हो कि कंटिन्यू वीडियो आपको मिलती रहे तो प्लीज़ यार वीडियो को शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि आजकल इस डिवाइस से रिलेटेड व्यूज थोड़े डाउन जा रहे हैं और मुझे फील हो रहा है कि आप लोग बोर हो चुके हो इस डिवाइस को यूज करते करते, ठीक है। तो प्लीज़ थोड़ा सपोर्ट दिखाएं ताकि इसे मैं कंटिन्यू रखूं और आप भेजो कंटिन्यू मज़े लेते रहो रोम्स वगैरह की। So thanks for watching, bye.